नीतीश कुमार ने तो बड़ी बैठक करते हुए बड़ा फैसला लेने का निर्णय कर ही दिया है और उनको अब लालू प्रसाद यादव के साथ आ जाना चाहिए और राष्ट्रीय जनता दल के साथ मिलकर प्रधानमंत्री पद का उम्मीदवार बन जाना चाहिए। यह बात या कह लीजिए कि सलाह मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को पूर्व मंत्री मुकेश सहनी दे रहे हैं। मुकेश सहनी खुलकर कहते हैं कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जैसा चेहरा बिहार के पास दूसरा कोई नहीं है और वे प्रधानमंत्री पद के लिए सबसे बड़े चेहरे हैं। सन ऑफ मल्लाह चाहते हैं कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और भारतीय जनता पार्टी के दबाव में अब काम ना करें। और एक बात गौर कीजिएगा कि भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ जितना भी मोर्चा बन रहा है उसमें नीतीश कुमार को मिलाने की कोशिश की जा रही है और कहीं ना कहीं नीतीश कुमार द्वारा भारतीय जनता पार्टी के रिश्ते भी अभी कमजोर हैं और उसी हिसाब से अगर नीतीश कुमार को थोड़ा सा भी अच्छा लगता है तब निश्चित रूप से राष्ट्रीय जनता दल हो या विपक्ष का कोई पार्टी उसके साथ अपना खेमा बना सकते हैं। तथा नीतीश कुमार पहले भी ऐसा कर चुके हैं। अब तो यह भी कहा जा रहा है कि भाजपा नीतीश कुमार को मुख्यमंत्री रखना भी नहीं चाहती और इसका दबाव भी सीधे सीधे जदयू के ऊपर दिख रहा है। और ऐसी परिस्थिति में अपने वजूद को और मजबूत करने के लिए नीतीश कुमार कुछ ऐसा कर सकते हैं तो इसमें कोई हैरानी वाली बात भी नहीं है। बाकी नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप देख रहे हैं हमारा विशेष कार्यक्रम एक्सप्लेनर। यह बात सबको पता है कि भारतीय जनता पार्टी मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के साथ तेजस्वी यादव को देखना तक पसंद नहीं करती है और ऐसे समय में मुकेश सहनी आकर कहते हैं कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने बड़ा फैसला लेने का ऐलान तो कर ही दिया है और अब उनको समय रहते राष्ट्रीय जनता दल के साथ आ जाना चाहिए और लालू प्रसाद यादव के साथ मिलकर उनको प्रधानमंत्री पद का उम्मीदवार बनना चाहिए तथा भारतीय जनता पार्टी को हरा देना चाहिए। मुकेश सहनी बाकायदा गणित समझाते हुए कहते हैं कि भारतीय जनता पार्टी को हराना कोई मुश्किल काम नहीं है, बल्कि भारतीय जनता पार्टी 40% वोट लेकर प्रधानमंत्री बनाती है और अगर बिहार में विपक्षी पार्टियों को एकजुट कर लिया जाए तथा नीतीश कुमार जैसा चेहरा हो तब भारतीय जनता पार्टी चुनाव हार जाएगी और 40 लोकसभा के सीट में से एक सीट भी नहीं जीत पाएगी और नीतीश कुमार के चेहरे पर जीत का रिकॉर्ड बन जाएगा। नीतीश कुमार के चेहरे को आगे रखते हुए भारतीय जनता पार्टी को हराने के लिए मुकेश सहनी कहते हैं कि हम 40 में से 40 सीट जीत जाएंगे। भारतीय जनता पार्टी के लिए यह सब कुछ परेशान करने वाला है, क्योंकि नीतीश कुमार आजकल भारतीय जनता पार्टी से थोड़े उखड़े उखड़े नजर आते हैं और ऐसे समय में नीतीश कुमार को इस प्रकार का समर्थन भाजपा के लिए सरदर्द के समान है। मुकेश सहनी समझाते हैं कि महाराष्ट्र में तो सब कुछ ठीक है, अब बस और तीन चार राज्यों को ठीक करना होगा, जिसमें उत्तर प्रदेश और बिहार है। उनके कहने का मतलब होता है कि अगर उत्तर प्रदेश और बिहार में भारतीय जनता पार्टी को हराने के लिए कोई गठबंधन बन जाए और भाजपा को हरा दिया जाए तब भाजपा केंद्र में सरकार नहीं बना पाएगी। और इसीलिए वे कहते हैं कि बिहार में 40 लोकसभा की सीट है और अगर नीतीश कुमार राष्ट्रीय जनता दल के साथ मिलकर प्रधानमंत्री पद के उम्मीदवार बन जाते हैं, तब वैसी स्थिति में बिहार के 40 सीट में से भारतीय जनता पार्टी एक सीट भी नहीं जीत पाएगी। मुकेश सहनी ने यह भी कहा कि भारतीय जनता पार्टी खुद को तुर्रम खान ना समझे। वे कहते हैं कि इस देश को प्रधानमंत्री बनाने के लिए सिर्फ़ चार से पाँच राज्यों को मैनेज करना पड़ता है। लालू प्रसाद यादव के ऊपर छापेमारी पर वे कहते हैं कि तेजस्वी यादव और नीतीश कुमार की नजदीकी पर भारतीय जनता पार्टी ने यह चाल चली है और जिस दिन लालू प्रसाद यादव पर छापेमारी हुई, उस दिन से ही खबर चल रही है कि सिर्फ़ नीतीश कुमार को डराने के लिए लालू प्रसाद यादव के घर पर छापेमारी की गई है। और नीतीश कुमार से यह कह दिया गया है एक प्रकार से कि आप राष्ट्रीय जनता दल से दूरी बनाकर रहिए और अगर तेजस्वी यादव के साथ बातचीत आपकी होती है, तब भविष्य में आपके साथ क्या होगा, इसे समझ लीजिए। अब आप गौर कीजिए तो भारतीय जनता पार्टी बिहार की राजनीति में इस समय बिल्कुल अकेली है। मुकेश सहनी के पार्टी का समर्थन भारतीय जनता पार्टी को हासिल था, लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने उनके विधायकों को तोड़कर अपनी पार्टी में शामिल करा लिया और आज मुकेश सहनी उसके सबसे बड़े विरोधी बन गए हैं। जीतन राम मांझी खुलकर भारतीय जनता पार्टी का विरोध करते हैं और जदयू तथा भारतीय जनता पार्टी का रिश्ता एक साथ रहकर भी अलग अलग जैसा है। अगर इस समय जदयू के साथ भारतीय जनता पार्टी का गठबंधन टूट जाता है, तब आगे आने वाले चुनाव में हो सकता है कि भारतीय जनता पार्टी बिहार में अकेली रह जाए और ऐसी स्थिति में उसके लिए एक एक सीट जीतना बेहद मुश्किल हो जाएगा। 2015 के विधानसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी के साथ जीतन राम मांझी भी थे और चिराग पासवान भी थे तथा इसके अलावा उपेंद्र कुशवाहा भी भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में कुशवाहा मतदाताओं को लाने का पूरा दम भर रहे थे। लेकिन केवल राष्ट्रीय जनता दल और जनता दल यूनाइटेड ने एक साथ मिलकर इन सारे दलों की हवा खराब कर दी थी। उस समय गठबंधन में कांग्रेस पार्टी भी शामिल ज़रूर थी, लेकिन दो ही मुख्य पार्टियाँ थी, जो एक जदयू और दूसरी राजद। इसका साफ़ मतलब है कि जदयू और राजद का साथ छूटने के बाद इस बार तो भाजपा और भी अकेली हो जाएगी तथा ऐसी परिस्थिति में भाजपा को एक एक सीट जीतने के लिए कड़ी मेहनत करनी पड़ेगी और इसके बाद भी यह संभव होता दिख नहीं रहा है। बाकी अब आगे क्या कुछ होता है या देखने वाला विषय होगा, लेकिन एक बात तो तय है कि विपक्ष खुले दिल से नीतीश कुमार का स्वागत करने के लिए तैयार बैठा है, चाहे वो विपक्ष का कोई छोटा दल हो या बड़ा दल हो। बाकी आप क्या सोचते हैं उसे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। वीडियो शेयर कीजिएगा, Facebook पेज को लाइक कीजिएगा और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं फिर बहुत जल्द अगले वीडियो में। कैमरे पीछे खड़े अंकित शर्मा और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।